हेलो डियर केमी वॉरियर्स, तो आप लोगों के लिए एक biggest news है। वो स्टूडेंट जो थोड़ा सा डिमोटिवेट फील कर रहे थे, तो GATE 23, 24 और 25 के लिए कुछ गजब की न्यूज मैं आपको देने वाला हूं। तो कुछ हम लोग बात करते हैं पहले GATE 23 के लिए। एक डेटा मुझे मिला हुआ है, ये डेटा है GATE 22 और GATE 23 के रजिस्टर्ड कैंडिडेट का, जिसमें आप लोग देख पा रहे होंगे। मैं सबसे पहले बात करता हूं केमिकल इंजीनियरिंग में। लास्ट ईयर 19,346 लोगों ने, मतलब स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया था, लेकिन इस ईयर सिर्फ और सिर्फ 16,393 स्टूडेंट ने अप्लाई किया है। जब 19,000 स्टूडेंट ने अप्लाई किया था तब अपीयर हुए थे 14,375। हम लोग बोलते हैं ना कि केमिकल में अप्रॉक्स 15,000 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया था। भाई लास्ट ईयर दिया था 15,000 समथिंग ने, इस बार तो 14,000 ही दिया था 22 में। तो इस बार कितने देने वाले हैं? जब 19,000 स्टूडेंट ने अप्लाई किया था तो सिर्फ 14,000 ने एग्जाम दिया था। इसका मतलब अगर इस बार 16,000 ने अप्लाई किया है तो एग्जाम देने वाले हैं ज्यादा से ज्यादा 12,000 स्टूडेंट। तो इसका सिंपल सा मीन ये हो गया कि कंपटीशन कम हो गया। मैं इतने सेशन से कंटिन्यू बोल रहा हूं कि बेटा लिख के ले लीजिए, इस बार उतने नंबर आप कैंडिडेट अपीयर नहीं होंगे जितने लास्ट ईयर या उससे लास्ट ईयर 21 में हुए थे। और डेटा आपके सामने है, ये एक RTI के थ्रू डेटा आया है जो कि मुझे टीम ने मेरे दिया है और इस पे वीडियो बनाने के लिए बोला है कि एक बार बच्चों तक इंफॉर्मेशन पहुंचना इंपॉर्टेंट है और केमिकल के स्टूडेंट केमिकल की फैकल्टी को फॉलो करते हैं, तो इसलिए ये डेटा आप तक पहुंचना जरूरी था। अब यहां से आपको एक मोटिवेशन मिलेगा और मोटिवेशन आपके लिए ये होगा कि फाइट कम हो गई है, उतना कंपटीशन नहीं रह गया है। आप अगर फाइट करते हैं तो आपके सक्सेस होने के परसेंटेज बढ़ जाते हैं। और सबसे जो चेंज, सबसे कम चेंज देखा गया है वो केमिकल इंजीनियरिंग में, ठीक है, क्योंकि जो केमिकल इंजीनियरिंग का डेटा आया है उसमें सिर्फ और सिर्फ 15.26% स्टूडेंट कम हुए। लेकिन अदर ब्रांच की बात करें, सबसे बड़ा चेंज आया है मैकेनिकल में 35.77%। फिर इसके बाद हम बात करें इलेक्ट्रॉनिक्स में 32.97, अप्रॉक्स मान लीजिए 33%। हम बात करें इलेक्ट्रिकल की, उसमें 28%। हम बात करें बेटा सिविल की 23%। तो सबसे कम जो डेटा चेंज हुआ है वो है C H and C S। Computer science में भी 15.32 और इसमें 15.26%। मतलब केमिकल में उतना चेंज नहीं है, लेकिन जो केमिकल की स्ट्रेंथ है उसके अकॉर्डिंग ये जो डेटा आपको दिखा रहा है ना, 3000 का डिफरेंस, ये एक कम नंबर नहीं होता।
अगर किसी को लगता है कि ये कम नंबर है तो भाई अगर आप बात करें, हाँ परसेंट वाइज जरूर सबसे कम है, लेकिन भाई रीजन भी उसका हो सकता है। केमिकल इंजीनियरिंग में फिक्स कुछ आपकी फैकल्टीज हैं जिनको आपको फॉलो करना है, तो बहुत ज्यादा हौच-पौच नहीं है, एक स्ट्रेट पाथ है, इजीली आपको मूव करना है। केमिकल इंजीनियरिंग की चीजें एक फीलिंग के साथ आपको मिल रही हैं, तो उतना ज्यादा चेंज नहीं है। और ये चेंज जो देखने को आपको मिल रहा है, इसका रीजन केमिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट डिमोटिवेट हुए ऐसा नहीं है, इसका रीजन मेन ये है कोविड के टाइम पे जो स्टूडेंट केमिकल इंजीनियरिंग में मतलब उतना एडमिशन नहीं हुआ, एक रीजन वो है। दूसरा, इस ईयर GATE 22 से नंबर आप स्टूडेंट सेलेक्ट हो गए और जितने नंबर आप स्टूडेंट सेलेक्ट हो गए वो दोबारा आप पेपर नहीं दे रहे। जिनका आईओसीएल में सिलेक्शन हो गया या आप जिनको लग रहा है कि मेरा 100% ओएनजीसी सेल में इसमें हो ही जाएगा, ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट एमटेक के लिए निकल गए, तो उनको कंफर्म है कि भाई प्लेसमेंट भी बहुत अच्छा चल रहा है। तो ये कुछ रीजन है जो स्टूडेंट कम हुए। अच्छा, केमिकल इंजीनियरिंग में बेटा इतने ही फॉर्म अप्लाई होते थे 2 ईयर पहले की बात करें, ये कोविड के टाइम पे जब बच्चे डिमोटिवेट थे तब नंबर ऑफ फॉर्म बढ़े थे। और दूसरा रीजन ये था कि थर्ड ईयर भी अपीयर होने लगा था, इसलिए। अदरवाइज केमिकल इंजीनियरिंग में बहुत चेंज नहीं है, तो केमिकल इंजीनियरिंग वालों को परेशान होने की नीड नहीं है। लेकिन लास्ट ईयर से कंपेयर करेंगे तो आपके लिए एक क्लियर न्यूज है कि कंपटीशन पहले से कुछ कम हुआ है और अब आप बेस्ट वे में थोड़ा सा और मोटिवेट होके बढ़िए। यार डिमोटिवेशन का कोई क्वेश्चन ही नहीं है यार, आप लोग तो मोटिवेट होके आगे मूव करेंगे। सिंपल सा फंडा है कि हमें इन नंबरों से फर्क नहीं पड़ता, हमें अपनी रैंक चाहिए, हमारे मार्क्स आने चाहिए, हमें अपनी मेहनत से मतलब है और आपको गाइड करने वाला मैं हूं। तो बस सुपर फॉर्म में कंटिन्यू करिए, बाकी ब्रांच का छोड़ते हैं, ठीक है। और काउंटडाउन अगर बात करें तो सिर्फ 49 डेज 4 आवर्स, ठीक है, ओनली इतना टाइम है आपके पास। तो अब, अब यहां से बस बेस्ट वे में मूव करना है आपको, ठीक है। और जिसने भी टेस्ट सीरीज दे रहे हैं और मार्क्स नहीं आ रहे और ये सेशन नहीं देखा है, वो ये सेशन देख लीजिएगा। मैंने बेटा 15 दिसंबर को Planet GATE में टेस्ट सीरीज से रिलेटेड एक सेशन लिया था। उस सेशन को अगर आप फॉलो करेंगे डेफिनेटली आप अपने सक्सेस पाथ पे 2 स्टेप और आगे मूव कर गए होंगे, क्योंकि यहां पर मैंने वो चीजें बताई थी जिससे आपकी मार्क्स और रैंक दोनों में गजब का चेंज आ सकता है, ठीक है। और आप 23 स्टूडेंट्स के लिए जो GATE 23 के अपीयरेंस हैं उनके लिए कुछ प्लानिंग है। Top 10 GATE expected series ये स्टार्ट कर रहा हूं 26 दिसंबर से, और morning maths and aptitude series ये स्टार्ट कर रहा हूं 2 जनवरी से। इन दोनों के लिए आप मुझे ज्वाइन करिएगा। सुबह एट ए एम से रहेगा, सेवन ए एम पहले डिसाइड किया था, बट बच्चों का कहना है कि सर एट ए एम रखिए, तो 8 बजे से एक सेशन डेली आपके लिए लूंगा ये, ठीक है। तो गेट एक्सपेक्टेड सीरीज में पहला सेशन मेरा कैश फ्लो, एनुटी और इंटरेस्ट का होगा, जो कि 26 दिसंबर दैट मीन्स अभी मंडे से नाइट में 10 पी एम पर रहेगा, ठीक है। और, अ, सीआरई का आरआईबी चल रहा है, जिसमें आज से मैं कुछ रिएक्टर कॉम्बिनेशन की बात करूंगा, नॉन आइडियल और हेट्रोजीनियस, ये सारे पार्ट कवर करेंगे। गजब लेवल के न्यूमेरिकल्स होंगे, तो प्लस वाले सारे बच्चे तो इसे ज्वाइन करें। गूगल सीट प्रोवाइड की है आप लोगों के लिए कि इस टाइम पे आपका टाइम लॉस ना हो सेशन को सर्च करने में, डायरेक्ट क्लिक करिए, मूव करिए, और ये सीट मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दी है। और अगर आप प्रॉपर मोटिवेशन के साथ मूव करेंगे तो ये दो प्लांट हैं, है ना, ये दो पेड़ हैं, अगर आप इनके साथ टाइम स्पेंड करेंगे तो आपको फ्रूट्स मिलेंगे और वो भी मीठे फ्रूट्स मिलेंगे, ठीक है। आपके 10 सब्जेक्ट मैं और सुमित सर मिलकर कंप्लीट कर रहे हैं। मस्त फॉर्म में मूव करिए, कितना भी बड़ा धनुर्धर हो, जब तक, अ, भगवान श्री कृष्ण उसको गाइडेंस के लिए प्रेजेंट नहीं थे तो हो सकता है महाभारत के युद्ध का रिजल्ट कुछ और होता, या यह भी हो सकता था कि वो युद्ध ही अर्जुन लड़ने से मना कर देते। यही तो हुआ था ना, तभी तो गीता का उपदेश आया। तो आप हमेशा याद रखिएगा, एक बेटर गाइडेंस ही आपके सक्सेस की गारंटी होती है। तो अगर आप मूव करेंगे, आप मेरे गाइडेंस में मूव करेंगे, आप SKS50 कोड के साथ मूव करेंगे, तो आप मानिए कि आपकी जो सक्सेस है उसका परसेंटेज मैक्सिमम है, 100% है। बस आपको यूज करना है। जब भी आप कोई कोर्स परचेज करेंगे SKS50, इस Unacademy platform पे कहीं पर भी आप रजिस्टर करेंगे SKS50, मैं स्ट्रांग हूं तो आप स्ट्रांग हो, अदरवाइज केमिकल इंजीनियरिंग में कोई रोल नहीं रहेगा आगे, ठीक है। और एक biggest news आने वाली है GATE 24-25 के लिए कमिंग सून, क्योंकि, क्योंकि अभी जस्ट आपका GATE 24-25 के लिए बहुत से बच्चे मूव करने का सोच रहे हैं, वो कोर्स लेने का, अ, सोच रहे होंगे, तो Unacademy आप लोगों के लिए कुछ गजब का ऑफर लाने वाला है। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि अभी थोड़ा सा वेट कर लो, मेरे अनाउंस का वेट कर लो, मैं अनाउंसमेंट जब करूं तब आप मूव करिएगा, ठीक है। आपको गजब ऑफर भी मिलेगा, मेरा सब्जेक्ट भी स्टार्ट होगा, और इस बार थर्मोडायनेमिक्स एक नए सब्जेक्ट के साथ मैं आपको मिलूंगा। और जो थर्मो में इस बार बच्चे प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, अब नहीं होगा, अब नहीं होगा, सीआरई की तरह फील करेंगे, गजब फॉर्म में थर्मोडायनेमिक्स के साथ भी मूव करेंगे। So let's crack it.